Top best laptop for office work के लिए। तो भाई अगर आप Officework के लिए लैपटॉप लेना चाहते हो तीस हज़ार के बजट रेंज में, आज इसी टॉपिक की बात करेंगे। ज़्यादा समय ख़राब नहीं करते, बात करते हैं नंबर थ्री की। नंबर थ्री की बात करते हैं, लेकिन नंबर थ्री की बात करने से पहले भाई मैं आपको इतनी बात कह देना चाहता हूँ, मैं जितने भी आपको लैपटॉप आज बताऊँगा सभी का प्राइस रेंज थर्टी थाउजेंड से लेकर थर्टी फाइव थाउजेंड के बजट तक अप्रॉक्स देखने को मिलने वाला है। तो भाई अगर आपका इतना बजट है, ये वीडियो स्पेशली आपके लिए, ज़्यादा समय ख़राब नहीं करते, बात करते हैं नंबर थ्री की। नंबर थ्री की बात करूँ, नंबर थ्री पर यार मैंने रखा है Lenovo IdeaPad S one four five को। अगर इस लैपटॉप की बात करूँ, सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, आपको full H D plus display देखने को मिल जाती है, आपको I three tenth generation के साथ देखने को मिलेगा। तो भाई अगर आपने कोई हैवी सॉफ्टवेयर यूज़ करना है या हैवी टास्किंग करनी है, मल्टी टास्किंग करनी है, आप इस लैपटॉप पे कर सकोगे। इसकी लुक, इसका डिज़ाइन वगैरह भी ऊपर मिल जाता है, बिल्ड क्वालिटी भी आपको तगड़ी देखने को मिल जाती है। फोर पॉइंट फाइव आवर्स का बैटरी बैकअप प्रोवाइड कर देती है, मतलब अगर आपने लॉन्ग टाइम पर काम करना है आप इस लैपटॉप पे कर सकते हो। प्लस आपको विंडो टेन देखने को मिलेगी लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ। प्लस मैं आपको बता देना चाहता हूँ, इसके साथ आपको लैपटॉप बैग प्लस माउस देखने को मिल जाता है। सो that's why इसका प्राइस थोड़ा सा इंक्रीज हो जाता है। ये जो लैपटॉप है आपको थर्टी थ्री थाउजेंड के बजट में अप्रॉक्स देखने को मिल जाता है Lenovo IdeaPad S one four five. Link मैंने प्रोवाइड किया हुआ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। अगर आपने चेकआउट करना है आप चेकआउट भी कर सकते हो। अभी बात कर लेते हैं इसके मेन स्पेसिफिकेशन की। आपको फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंच की फुल एच डी डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जो कि एंटी ग्लेयर डिस्प्ले है। प्रोसेसर की बातों को I three tenth generation के साथ देखने को मिलेगा, जो कि one point two giga hertz की बेस स्पीड देखने को मिल जाती है, plus three point four giga hertz की मैक्सिमम स्पीड देखने को मिल जाती है। टू कोर के साथ देखने को मिलेगा। स्टोरेज की बातों को फोर जी बी रैम मिल जाती है, लेकिन आपको अपग्रेड करने की ऑप्शन नहीं मिलती। प्लस आपको two fifty six G B S S D देखने को मिल जाते हैं। ग्राफिक कार्ड की बात करूं, आपको इंटीग्रेटेड ग्राफिक कार्ड देखने को मिल जाता है। बैटरी की बात करूं, आपको फाइव पॉइंट फाइव आवर्स का बैटरी बैकअप प्रोवाइड कर देता हूँ। ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करूं, आपको विंडो टेन देखने को मिल जाती है विद लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ। लैपटॉप बैग प्लस माउस आपको इसके साथ देखने को मिल जाता है। प्राइस की बात करूं, मैंने आपको पहले भी बता दिया कि आपको थर्टी वन थाउजेंड के बजट से लेकर थर्टी फोर थाउजेंड के बजट तक अप्रॉक्स देखने को मिल जाएगा Lenovo IdeaPad S one four five. तो यार मेन स्पेसिफिकेशन मैंने आपको बता दिया Lenovo IdeaPad S one four five के। अभी बात करते हैं ये लैपटॉप किन लोगों को लेना चाहिए। तो भी अगर आपने कोडिंग करनी है, स्टूडेंट हो, Officework के लिए चाहिए, ऑफलाइन काम करना चाहते हो, ऑनलाइन काम करना चाहते हो, आप सभी के लिए परफेक्ट डील हो सकता है Lenovo IdeaPad S one four five। आप इस लैपटॉप की ओर जा सकते हो। बाइंग लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। अगर आपने खुद नहीं चेकआउट करना है, स्पेसिफिकेशन पढ़ने है, देखना चाहते हो, डीपली चेकआउट करना चाहते हो, आप कर सकते हो। आपको फोर पॉइंट फाइव रेटिंग मिल जाती है, पॉजिटिव कमेंट देखने को मिलेंगे। अगर पढ़ना चाहते हो, मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ, बाइंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा, उस चीज़ को चेकआउट कर लेना। अभी आगे बात करते हैं नंबर टू की।
नंबर टू की बात करूँ, नंबर टू पे यार मैंने रखा है एसर एस्पायर थ्री को। अगर इस लैपटॉप की बात करूँ, सबसे पहले इसका लुक, इसका डिज़ाइन वगैरह आपको पसंद आने वाला। ब्लैक कलर इस लैपटॉप को बहुत ही ज़्यादा सूट करता है। प्लस आपको रैम भी अपग्रेड करने का ऑप्शन मिल जाता है जो कि आप ट्वेल्व जी बी तक कर सकते हो। लेकिन आपको तीस से पैंतीस हज़ार के बजट रेंज में two fifty six G B S S D देखने को मिलेगी। अगर एस एस डी नहीं देखने को मिली तो आपको one T B H D D देखने को मिलेगी। मैं आप सभी को प्रेफर जो है वो एस एस डी ही करने वाला हूँ। एच डी डी का बेनिफिट ज़्यादा नहीं होता। अगर आप डाटा वगैरह ट्रांसफ़र ज़्यादा करते हो तो वो बहुत ही मतलब स्लोली होता है, ठीक है। तो अगर आपको डाटा वगैरह ट्रांसफ़र ज़्यादा नहीं करना तो आप मतलब one T B H D D की ओर जा सकते हो। लेकिन अगर आपको डाटा ज़्यादा ट्रांसफ़र करना पड़ता है, आप बहुत पकने वाले हो, आप एच डी डी की ओर बिल्कुल भी मत जाना, आप two fifty six G B S S D की ओर जा सकते हो। बाइंग का लिंक इसका भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। अभी बात कर लेते हैं इसके मेन स्पेसिफिकेशन की। तो डिस्प्ले की बात करूं, आपको फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंच की फुल एच डी डिस्प्ले देखने को मिल जाती है जो कि एल ई डी बैकलाइट के साथ देखने को मिलती है। प्रोसेसर की बात करूँ, आपको I three tenth generation के साथ देखने को मिलेगा। वन पॉइंट टू गीगाहर्ट्ज़ की बेस स्पीड देखने को मिलेगी, plus three point four gigahertz की मैक्सिमम स्पीड देखने को मिल जाती है। स्टोरेज की बात करूं, आपको फोर जी बी रैम देखने को मिल जाती है। अपग्रेड आप कर सकते हो ट्वेल्व जी बी तक। प्लस इसमें आपको two fifty six G B S S D देखने को मिलेगी जब one T B H D D देखने को मिलेगी। दोनों में से एक चीज़ मिलेगी। अगर आपने डाटा ट्रांसफ़र करना है एस एस डी बेस्ट है आपके लिए। अगर आपको डाटा वगैरह जल्दी ट्रांसफ़र नहीं करना होता, आपको ज़्यादा नहीं करना होता, तो one T B H D D आपके लिए परफेक्ट डील होने वाली है। ग्राफिक कार्ड की बात करूं, आपको इंटीग्रेटेड ग्राफिक कार्ड मिल जाती है। बैटरी की बात करूं, फाइव आवर्स का बैटरी बैकअप प्रोवाइड कर देती है। ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करूं, आपको विंडो टेन देखने को मिल जाती है। प्राइस की बात करूं, थर्टी वन थाउजेंड से लेकर थर्टी फोर थाउजेंड के बजट में अप्रॉक्स देखने को मिल जाता है एसर एस्पायर थ्री। तो यार मेन स्पेसिफिकेशन मैंने आपको बता दिया एसर एस्पायर थ्री की। अभी मैं आपको फिर से रिपीट कर देना चाहता हूँ because बहुत बंदे मुझे बार बार एक ही चीज़ मैसेज करते हैं। तो भाई अगर आपको डाटा वगैरह ज़्यादा ट्रांसफ़र करना पड़ता है एस एस डी आपके लिए परफेक्ट है। अगर आपको डाटा वगैरह ज़्यादा ट्रांसफ़र नहीं करना पड़ता आप एच डी डी की ओर जा सकते हो। लेकिन अगर ज़्यादा करना पड़ गया तो बहुत पकने वाले हो, सीधी सी बात है यार। प्लस आपको I three tenth generation के साथ मिल जाता है, प्रोसेसर तगड़ा। अभी बात करते हैं ये लैपटॉप किन लोगों को लेना चाहिए। तो यार अगर आपने कोडिंग करनी है, ऑनलाइन क्लासेस लगानी है, स्टूडेंट हो, पढ़ते हो पढ़ाते हो, प्लस भी अगर आपको Officework के लिए चाहिए या अगर आपको एसर की ओर से बेस्ट लैपटॉप चाहिए तीस हज़ार के बजट रेंज में, आप सभी कैटेगरीज के बंदों के लिए ये लैपटॉप परफेक्ट डील होने वाला है। आप इस लैपटॉप की ओर जा सकते हो। बाइंग लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। स्पेसिफिकेशन पढ़ना है, डिज़ाइन लुक वगैरह चेकआउट करना चाहते हो या कमेंट वगैरह पढ़ना चाहते हो, आप सभी को देखने को मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेकआउट कर लेना। आगे बात करते हैं नंबर वन की।
नंबर वन की बात करूँ, नंबर वन पे यार मैंने रखा है एच पी की ओर से लैपटॉप। तो यार इस प्राइस रेंज में मुझे बहुत ऐसे बंदे मैसेज करते हैं जिनको डेल का लैपटॉप चाहिए होता है या जिनको एच पी का लैपटॉप चाहिए होता है। इस प्राइस रेंज में डेल इतने अच्छे जो है लैपटॉप प्रोवाइड नहीं करता, जो कि एक सच है। डेल वोस्त्रो वोस्त्रो वगैरह भी देखने को मिल जाते हैं, लेकिन वो इतने स्पेसिफिकेशन आपको अच्छे नहीं देखने को मिलते। लेकिन एच पी फिफ्टीन में आपको जो स्पेसिफिकेशन है बहुत तगड़े मिल जाते हैं। ये लैपटॉप आपको थर्टी थाउजेंड के बजट से लेके थर्टी फोर थाउजेंड के बजट में अप्रॉक्स देखने को मिल जाएगा। लेकिन अगर आप थोड़ा सा एक्स्ट्रा पे कर देते हो, तीस हज़ार से अपना बजट ऊपर लेकर चल जाते हो, अगर आपने हैवी वर्क करना है आप इस लैपटॉप पे कर सकते हो। अभी बात कर लेते हैं इसके मेन स्पेसिफिकेशन। तो यार डिस्प्ले की बातों को पंद्रह पॉइंट छह इंच की फुल एच डी डिस्प्ले मिल जाएगी, जो कि I P S level display है। प्रोसेसर की बात करूँ, इसमें आपको A M D Ryzen three देखने को मिलता है three two five zero U के साथ, जिसकी स्पीड की बात करूँ आपको टू पॉइंट सिक्स गीगाहर्ट्ज़ की बेस स्पीड देखने को मिलती है, plus three point five gigahertz की मैक्सिमम स्पीड देखने को मिल जाती है। तो प्रोसेसर तगड़ा, अगर आपने मल्टीटास्किंग करनी है आप इस लैपटॉप पे कर सकोगे। स्टोरेज की बात करूँ आपको एट जी बी रैम मिल जाती है, अपग्रेड आप कर सकते हो सिक्सटीन जी बी तक, प्लस आपको one T B H D D देखने को मिलेगी। अगर आपने एस एस डी को जाना है उसका प्राइस चालीस हज़ार देखने को मिल जाता है। अगर आपने एच डी डी की ओर जाना है इसका प्राइस आपको तीस हज़ार के बजट से लेके थर्टी थ्री थाउजेंड के बजट में या थर्टी फोर थाउजेंड के बजट में अप्रॉक्स देखने को मिल जाता है। ग्राफिक कार्ड की बात करूं आपको A M D Radeon Vega six देखने को मिल जाएगा। बैटरी की बातों को ट्वेल्व आवर्स का बैटरी बैकअप प्रोवाइड कर देता है, इसका बैटरी लाइफ भी बड़ा देखने को मिल जाता है। ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करूँ आपको विंडो टेन मिल जाएगी, प्लस एम एस ऑफिस देखने को मिल जाता है टू थाउजेंड नाइनटीन वर्जन। Price की बात करूं आपको थर्टी वन थाउजेंड के बजट से लेके थर्टी फोर थाउजेंड के बजट में अप्रॉक्स देखने को मिल जाएगा एच पी फिफ्टीन। तो यार मेन स्पेसिफिकेशन मैंने आपको बता दिया एच पी फिफ्टीन के। तो भाई अगर आपने इस लैपटॉप की ओर जाना है आप जा सकते हो, इसका प्रोसेसर तगड़ा है, लॉन्ग बैटरी लाइफ देखने को मिल जाता है, प्लस ये ट्वेंटी ट्वेंटी वन मॉडल है, ठीक है। इस चीज़ को आप ध्यान रखना। ये लैपटॉप आपके प्राइस रेंज में सेट बैठता है। इसका भी बाइंग लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। अगर आपने एक ट्रस्टेड ब्रांड की ओर जाना है, एच पी फिफ्टीन आपके लिए परफेक्ट डील होने वाला है। एक बार आप खुद भी चेकआउट कर लेना, सभी के बाइंग लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएंगे। तो यार अगर आपका बजट तीस हज़ार से लेकर पैंतीस हज़ार है ना, इस प्राइस रेंज में ये तीन लैपटॉप है जो कि आपको सही चीज़ें प्रोवाइड कर देते हैं। आपको बहुत ऐसे देखने को मिल जाएंगे लैपटॉप, लेकिन किसी में आपको एच डी डी देखने को मिलेगा, किसी में प्रोसेसर तगड़ा नहीं देखने को मिलेगा, एंड जो डिस्प्ले क्वालिटी है किसी में छोटा देखने को मिलेगा। टू इन वन वगैरह लैपटॉप वगैरह भी मिल जाते हैं, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग वो पैसा ख़राब लैपटॉप है, उनकी ओर नहीं जाना चाहिए, जो कि एक सच बात है। तो यार अभी मेरी वीडियो यहीं पर हो जाती है ख़त्म। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट कर देना, शेयर कर देना, दोस्तों को भेज देना, दोस्तों के भी दोस्तों को भेज देना, उनको भी कह देना कि चैनल को कर दे सब्सक्राइब, वीडियो को कर they like and Instagram पे कर ले फॉलो। लिंक वगैरह आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा, उसको चेकआउट कर लेना। अभी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए वीडियो के साथ। Thank you.